आवास देखने के लिए आसपास के गांव के लोगों का लगा हुजूम। देश के पीएम नरेंद्र मोदी अंतिम छोर के व्यक्ति का भी उत्थान चाहते हैं। उन्हें अपने काम पर किस हद तक भरोसा है, इसे मोदी की गारंटी से जोड़कर देखा जा सकता है। अब तक अनेक योजनाएं देश में लागू की जा चुकी हैं। उसी क्रम में बीती 15 जनवरी 2024 को देश में एक साथ एक लाख से ज्यादा अधिक जनमन आवास स्वीकृत हुए थे। प्रधानमंत्री जनमन उसवान योजना, आपको याद होगा फरवरी में ही पीएम जनमान योजना के तहत madhya pradesh में देश का पहला जनमन आवास 29 दिनों में बनकर तैयार हुआ। वो भी madhya pradesh के shivpuri जिले में भागचंद्र आदिवासी का जनमन आवास बनकर तैयार हो गया था। कलेक्ट्रेट रविंद्र कुमार चौधरी की विशेष रुचि के चलते इस दिशा में योजनाबद्ध कार्य हुआ। अब इसी योजना के अंतर्गत पोहरी जनपद में भी 2000 आवास स्वीकृत किए गए हैं। पोहरी की मड़खेड़ा पंचायत में 43 आवास स्वीकृत हुए हैं। अति पिछड़ी जनजाति सहरिया लोगों के लिए इस समुदाय के लोग अन्य कस्बों जिलों में जाकर मजदूरी करते हैं। आवास निर्माण सामग्री सस्ते दामों एवं अच्छी गुणवत्ता की उपलब्ध करवाना कठिन होता है। इतने सारे कारीगर सेटरिंग की उपलब्धता बहुत कम थी। ऐसे में आवास निर्माण किया जाना बड़ा चैलेंज था, लेकिन ये सब आसानी से संभव हो सका इस पंचायत की सचिव श्रीमती शकुन धाकड़ और जीआरएस मोहम्मद शरीफ खान की बदौलत, जिन्होंने ठाना चाहे कुछ भी हो जाए इन सहरिया हितग्राहियों के आवास सबसे सुंदर और जल्दी बनवाना है। सबसे पहले की ओस्क और बैंक की मदद से इनके छोटे खाते यानी जनधन खाते से पूरी राशि धीरे धीरे आहरित करवाई। फिर आस पड़ोस की पंचायतों से कारीगर बुलवाए, एडवांस में ही छत ढलाई के लिए सेंटरिंग की व्यवस्था करवाई। इसे अतिरिक्त पानी की उपलब्धता सुनिश्चित करवाई। प्रतिदिन अपनी छोटी सी बच्ची को गोद में लेकर पंचायत सचिव श्रीमती शकुन धाकड़ ने गंभीरता से इन आवासों को मॉनिटरिंग की। वे देश की अकेली पंचायत है जिसमें सबसे ज्यादा अट्ठारह आवास अभी तक पूर्ण किए जा चुके हैं। बड़े बड़े जिले में और राज्य में भी जो कारनामा नहीं कर सके वो इस पंचायत ने किया है।
जामवती।
जी। कहाँ की उप सरपंच हैं आप?
मड़की पंचायत के।
मड़खेड़ा की। आपको कैसा लग रहा है ये जो जनमन आवास तैयार हुई है आपकी ग्राम पंचायत में?
बहुत बढ़िया बढ़िया लग रहा है, बहुत खुश हैं।
तो, तो आप माननीय प्रधानमंत्री के लिए कोई दो शब्द कहें।
बढ़िया बढ़िया।
ये माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आप आदिवासी भाई बहनों के लिए जो आवास दी जा रही है, आप उससे कितने खुश हैं?
बहुत खुश हैं।
बहुत खुश हैं।
हाँ बहुत खुश हैं।
आप लोगों में उत्साह है।
हाँ
ठीक है, तो इस आवास में आपको क्या क्या सुविधा है? इस आवास में आपको और साथ में क्या सुविधा है?
हाँ।
शौचालय भी दी है आपको इसमें, एक बे-, एक रूम भी, हॉल भी है अंदर, है ना?
शौचालय भी दिए
जैसे ये अभी हॉल दिख रहा है यहाँ पर, और ये आपको इधर आइए आप, ये आपको इसमें किचन भी दी है ना?
हॉल भी है। हाँ किचन भी दिए और
जी जी। और ये इधर ये, ये आपकी शौचालय है।
शौचालय।
अच्छा, आप आइए ज़रा शौचालय का बताइए इसमें क्या सुविधा, मतलब पानी वानी है या ऐसे ही शो पीस है? ज़रा इसको, इसको बताइए।
जी, इसको चलाइए, नल को बताओ, हमें चेक करके बताओ इसमें पानी है क्या।
पानी है इसमें।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा, इसमें पानी भी है, हैं?
हाँ, टंकी है ऊपर और
चलो चलो, ये बहुत बढ़िया। और इधर शौचालय भी है। चलो, अच्छा अच्छा, आपका क्या नाम है?
जामवती।
क्या नाम है आपका?
सर बंटी।
बंटी। ये आवास आपको ही मिली है क्या? आप बाहर आइए जी, बाहर आइए आप, इधर आइए, आपकी आवास पे आइए आप जी। तो आपको ये प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी द्वारा आपको जो आवास दी गई है, आप लोग कितने खुश हैं इनसे?
सर बहुत खुश है हमको। हाँ।
अच्छा, पहले आप लोग कैसे घरों में रहते थे?
ये सर तो झोपड़ी में रहते थे पहले।
झोपड़ी में, और अब आपको पक्का घर मिल गया है, तो आप लोगों में काफ़ी उत्साह है, खुशी है ना?
हाँ झोपड़ी में रहते थे। अब पक्का घर मिल गया सर बहुत अच्छा हाँ सर बहुत बढ़िया किया ये।
ठीक है, तो ये आवास आपको किसने दी है? आपके
प्रधानमंत्री
जी, क्या क्या नाम है आपके प्रधानमंत्री जी का?
नरेंद्र मोदी।
श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा, है ना?
श्री नरेंद्र मोदी।
तो आपके लोकप्रिय प्रधानमंत्री कौन है?
श्री नरेंद्र मोदी।
जी जी, आप आपको उनने आवास दिया आप गरीबों को, तो आप उनको भारी उत्साह है आप लोगों में।
हाँ।
और जी, आप दो शब्द बताएं, क्या कहना चाहेंगे आप प्रधानमंत्री जी के लिए?
प्रधानमंत्री के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। हमारे लिए।